अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ कीमे के कबाब की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये कबाब बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं और इसको बनाने में बहुत ही कम मेहनत भी लगती है और बहुत ही कम टाइम लगता है। और इसमें इंग्रेडिएंट्स भी जो होते हैं वो हम घर के ही यूज़ करते हैं, इसमें कोई एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट्स आपको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है और साथ ही में ये बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो चलिए हम इस रेसिपी को देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम कीमा ले लिया है और इसे अच्छी तरह से वॉश करके इसका पानी रिमूव कर लिया है। साथ ही में हम एक मीडियम साइज़ के अनियन ऐड करेंगे, क्योंकि अभी हमें इसे पीसना है तो इसीलिए हम इसे रफली चॉप करके डाल देंगे इसमें। और साथ ही में हम इसमें one and half teaspoon ginger garlic paste add करेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे यानी one fourth teaspoon, half teaspoon हम ब्लैक पेपर ऐड करेंगे, वन टीस्पून हम रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे, हाफ़ टी स्पून हम गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे, वन फोर्थ टी स्पून हम इसमें ज़ीरा ऐड कर देंगे। नमक जो है वो हम अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने भुने हुए चने का पाउडर लिया है हाफ़ कप। अगर आपके पास ये ना हो तो आप बेसन भी ले सकते हो। तीन से चार ग्रीन चिलीज़ ले लेंगे और थोड़े से कोथमीर और पुदीने के पत्ते ऐड करेंगे। साथ ही में मैंने half teaspoon chaat masala powder add किया है और यहाँ पर मैंने एक लेमन जूस ऐड किया है और लेमन जूस ऐड करने के बाद हम इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे पीस लिया है अच्छी तरह से और इसमें टू टेबलस्पून बटर ऐड करेंगे। मेल्टेड बटर मैंने ऐड किया है। आप इसमें घी वगैरह भी ऐड कर सकते हो। इससे हमारे जो कबाब है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप इसका टेक्सचर देख सकते हो, एकदम स्मूथ है। अभी हम इसे थोड़े टाइम के लिए मैरिनेशन में रखेंगे, एक से दो घंटा। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम है तो आप दो घंटा रख लेना, अगर आपके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है तो आप फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स के करीब भी रख सकते हो। और इसे मैंने फ्रिज में रख दिया था और दो घंटे के बाद मैंने इसे निकाल लिया है। तो ये अभी रेडी हो गया है। तो अभी हमें जो भी साइज़ में आपको चाहिए उसके कबाब बना देंगे राउंड में। जैसे भी आपको शेप रखना है वो आपके अपने हिसाब से रख सकते हो। मैंने ऐसे राउंड वाला शेप दे दिया इसे अच्छी तरह से और आप देख सकते हो हाथ में ये बिल्कुल भी चिपक नहीं रहे हैं, बहुत ही अच्छे से बने हैं और ना ही इसमें मैंने कोई पानी या ऑयल का इस्तेमाल किया है। ये अच्छे से शेप में हो जाते हैं अगर आप इसे अच्छी तरह से बनाओगे और प्रॉपर मैरिनेशन में रखोगे तो। तो यहाँ पर सारे कबाब रेडी हो गए हैं।
तो यहाँ पे मैंने ऑयल ले लिया है एक पैन में और इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। हम लो फ्लेम पे हम इसे कुक नहीं करेंगे, इसे मीडियम फ्लेम पे ही कुक करेंगे। और लेकिन आपको इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आपको फाइव टू सिक्स मिनट ही जो है लगेंगे इसे अच्छी तरह से एक साइड से कुक करने के लिए। दोनों साइड से आपको थर्टीन टू फोर्टीन मिनट्स लग जाएंगे, लेकिन ये उस टाइम में अच्छी तरह से कुक होकर रेडी हो जाएंगे। तो ये देखिए, एक साइड से मैंने इसे चेंज कर लिया है और इसी तरह इसमें एक ब्राउन कलर आने तक हम इसे पका लेंगे। अगर आपके पास बहुत कम टाइम है तो आप इसी तरह से लीड लगा के भी इसे कुक कर सकते हो, तो ये बहुत जल्दी से फ्राई हो जाते हैं। तो मैंने इसे पाँच मिनट के लिए लीड भी लगा दिया था इसका। और इस ये देख सकते हो अभी आप कि कितने अच्छी तरह से हमारे मटन कबाब रेडी हो गए हैं। मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ। और जो बाकी के रिमेनिंग है वो हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी जल्दी से इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। ये देखिए, मैंने आपको इसे तोड़ के भी बता दिया है, ये अंदर से बहुत ही जूसी और सॉफ्ट बने थे। तो आप इस मेथड से बनाओगे तो आपके कबाब बहुत ही अच्छे बनेंगे। और उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you.